हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, हमारा ITI का जो foundation class चल रहा है, तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे लेसन सेकेंड यानी लेसन टू के बारे में। दोस्तों, लेसन फर्स्ट हमारा जो सेफ्टी एंड हेल्थ था उसका कंप्लीट हो चुका है, तो आप लोग नहीं देखे हैं तो playlist में जाके ज़रूर देख लीजिएगा। ओके, तो आज हम लेसन टू लेकर आए हैं जो Basic Electricity से लिया गया है। ओके, तो इसके अंतर्गत जितने भी थ्योरी हैं इसको हम कंप्लीट करेंगे, then उसके बाद न्यूमेरिकल और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं। ओके दोस्तों, तो चैनल से अगर नहीं जुड़े हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ठीक है, ITI के एग्ज़ाम के लिए बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं जो ITI first year exam के लिए, ITI सेकेंड ईयर एग्ज़ाम के लिए, तो आप playlist में जुड़कर वो सभी वीडियो जरूर देख लेंगे। ओके, तो इस, इस वीडियो में देखेंगे Basic Electricity। तो दोस्तों, Electricity होती क्या है, ओके, उसके बारे में देखते हैं। देखिए, Electricity विद्युत आवेशों की उपस्थिति एवं उनके प्रवाह की एक भौतिक परिघटना है। आवेशों का स्थानांतरण ही वैद्युत के जनन का कारण है। दोस्तों, जो आवेश होते हैं, चार्ज होते हैं, उनका एक स्थान से दूसरे स्थान पे गमन करना या जाना ही वैद्युत के जनन का कारण है। ओके, वर्तमान में काम में ली जा रही कई आधुनिक तकनीकों के केंद्र में विद्युत है। उपकरणों को सक्रिय करने के लिए वैद्युत शक्ति आवश्यक है। ओके, वर्तमान परीक्षण में हमारे प्रत्येक कार्य, चाहे वह औद्योगिक हो, घरेलू हो या अन्य किसी प्रकार का कार्य हो, वैद्युत का योगदान सर्वोपरि है। ठीक है, आगे है वैद्युत के प्रकार। दोस्तों, टाइप्स ऑफ Electricity। तो वैद्युत के मुख्यतः दो प्रकार होते हैं। ठीक है, कौन-कौन? एक स्थैतिक वैद्युत होता है, एक गतिक वैद्युत होता है। दोस्तों, जो स्थैतिक होता है यह क्या होता है? स्टैटिक Electricity होता है। इसके अंतर्गत चार्ज जो है स्थिर होते हैं, गमन नहीं करते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पे नहीं जा सकते। ओके, वहीं दोस्तों गतिक वैद्युत होता है जो डायनेमिक Electricity होता है, तो उसके चार्ज गमन कर सकते हैं, यानी उसके चार्ज एक स्थान से दूसरे स्थान स्थानांतरित कर सकते हैं। ठीक है, तो आजकल के दौर में हम ज़्यादातर डायनेमिक का ही यूज कर रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं। ओके, तो इसमें पहला देखते हैं स्टैटिक Electricity।
स्थैतिक विद्युत का तात्पर्य इलेक्ट्रॉन की विराम अवस्था से है। विराम अवस्था यानी स्थिर अवस्था से है, जो दो वस्तुओं की किसी रगड़ अथवा घर्षण द्वारा निर्मित होती है। स्थैतिक आवेशों द्वारा स्थैतिक वैद्युत के उत्पादन का श्रेय थेल्स नामक वैज्ञानिक को जाता है। याद रखेंगे, थेल्स नामक वैज्ञानिक को जाता है। जबकि आवेशों का धनात्मक या ऋणात्मक गुण बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बताया था। तो इन दोनों के बारे में आप याद रखेंगे। जो आवेशों द्वारा स्थैतिक विद्युत का जो उत्पादन का श्रेय जाता है थेल्स नामक वैज्ञानिक को जाता है, और धनात्मक और ऋणात्मक का गुण जो है बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बताया था। ओके, तो स्थिर वैद्युत का केवल एक दोष है कि इससे उत्पन्न विद्युत धारा को स्थानांतरित नहीं किया जा सकता। ओके दोस्तों, यही कारण है कि गतिक वैद्युतों के जनन का कारण बना। ओके, यानी स्थिर वैद्युत को हम स्थानांतरित नहीं कर सकते हैं, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पे गमन नहीं करा सकते हैं। तो इसलिए जो गतिक वैद्युत है उसका हम ज़्यादातर यूज करते हैं। दोस्तों कुछ उदाहरण है, अगर आप जो चमड़ा है और एम्बर है इसको रगड़ेंगे तो धनावेशित ऋणावेशित आपस में चिपकेंगे। ओके, इसी प्रकार आपका रेशम ले लेंगे और कांच ले लेंगे तो कांच को रेशम पे रगड़ेंगे तो धनावेशित जहाँ होगा ऋणावेशित पे चिपक जाएगा। ठीक है, तो ये कुछ उदाहरण है। आगे दोस्तों देखते हैं गतिक वैद्युत यानी डायनेमिक electricity. गतिमान आवेशों द्वारा उत्पन्न विद्युत गतिक विद्युत कहलाता है। गतिक विद्युत ताप विद्युत, प्रकाश विद्युत, दाब विद्युत प्रकार आदि की होती है। दोस्तों जो गतिक विद्युत होता है वह आ, क्या होता है? ताप विद्युत होता है, प्रकाश विद्युत होता है और दाब विद्युत होता है। गतिक विद्युत का लाभ यह है कि इसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित कर वैद्युत के उपयोग को बहुत आसान बनाया जा सकता है। इस अनुसार गतिक वैद्युत स्थिर वैद्युत की अपेक्षा ज़्यादा उपयोगी होता है। ओके दोस्त, वैद्युत की प्रकृति पदार्थ के परमाणुओं की आंतरिक संरचना पर निर्भर करती है। दोस्तों जो वैद्युत की प्रकृति होती है, जो परमाणु होते हैं उनके आंतरिक संरचना पर निर्भर करती है। ठीक है, आगे देखते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन यानी फ्री इलेक्ट्रॉन कंसेप्ट। तो किसी भी ठोस पदार्थ में वैद्युत का प्रवाह उसमें उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। यह मुक्त इलेक्ट्रॉन चालन बैंड परमाणु के बाह्यतम कक्षा में दीर्घवृत्तीय गति करते हैं। ओके, सम इंपॉर्टेंट टर्म्स, आगे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म दिया गया है, उसको हम बारी बारी से देखेंगे। सबसे पहले है वैद्युत क्षेत्र यानी इलेक्ट्रिकल फील्ड। दोस्तों इलेक्ट्रिकल फील्ड क्या होता है? तो किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें अन्य आवेशों वैद्युत प्रवाह का अनुभव करते हैं वैद्युत क्षेत्र कहलाता है। अन्य नाम है परावैद्युतांक क्षेत्र या स्थिर वैद्युत क्षेत्र। दोस्तों वैद्युत क्षेत्र में आवेशित कण का पथ परवलयाकार होता है, ठीक है। विद्युत क्षेत्र एक सदिश राशि है तथा इसका मात्रक वोल्ट होता है। यानी दोस्तों किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें अन्य आवेश वैद्युत का प्रवाह का अनुभव करते हैं वैद्युत क्षेत्र कहलाता है। ओके, तो याद रखेंगे वैद्युत क्षेत्र जो होता है परवलयाकार होता है और यह सदिश राशि होती है, इसका मात्रक वोल्ट होता है। इतनी बात याद रखेंगे। आगे है इलेक्ट्रिकल फील्ड लाइन यानी वैद्युत बल रेखाएं। तो वे रेखाएं जो वैद्युत क्षेत्र की उपस्थिति को दर्शाती हैं, एक वह ये बल रेखाएं काल्पनिक होती हैं। बल रेखाएं कभी एक दूसरे को नहीं काटती, ठीक है। वैद्युत बल रेखाएं सदैव तनावपूर्ण होती हैं। दोस्तों विद्युत स्थैतिक में विद्युत क्षेत्र रेखाएं कभी बंद लूप में नहीं होती हैं। अगला है पॉइंट, विद्युत बल रेखाएं सदैव धनावेशित से ऋण आवेशित की तरह गति करती हैं। यानी दोस्तों ये पॉजिटिव है, ये निगेटिव है, तो हमेशा वैद्युत बल रेखाएं पॉजिटिव से निकलती है और निगेटिव में जाती है। ओके, और कभी भी एक दूसरे को ओवरलैप नहीं करती है, यानी काटती नहीं है दूसरे को। ओके, याद रखेंगे। आगे है वैद्युत फ्लक्स यानी इलेक्ट्रिकल फ्लक्स। तो इलेक्ट्रिकल फ्लक्स क्या होता है? किसी आवेश से आरंभ होने वाली कुल बल रेखाओं की संख्या वैद्युत फ्लक्स कहलाती है। इसे फाई से निरूपित करते हैं। याद रखेंगे इलेक्ट्रिकल फ्लक्स को फाई से निरूपित करते हैं। वैद्युत फ्लक्स का मात्रक वोल्ट मीटर होता है। इसका अन्य मात्रक न्यूटन वर्ग मीटर प्रति कूलाम होता है। याद रखेंगे दोस्तों, जो वैद्युत फ्लक्स होता है इसका मात्रक क्या होता है? वोल्ट मीटर होता है और इसका अन्य मात्रक न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर होता है। ओके, तो वैद्युत फ्लक्स एक अदिश राशि है, याद रखेंगे। वैद्युत फ्लक्स कैसी राशि है? एक अदिश राशि है और इसका बीमा सूत्र इतने होती है, तो बीमा सूत्र आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। दो चीज़ याद रखेंगे, इसका मात्रक याद रखेंगे और यह अदिश राशि होती है। ओके, आगे है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता यानी इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी। तो एकांक आवेश पर लगने वाले वैद्युत बल, वैद्युत बल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाती है। दोस्तों इसे ई से डिनोट करते हैं, कैपिटल ई से सूचित करते हैं। एस आई मात्रक किसका, न्यूटन प्रति कूलाम होता है। ओके, याद रखेंगे जो इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी होता है इसका मात्रक न्यूटन प्रति कूलाम या वोल्ट प्रति मीटर होता है। ओके, तो आप इस परिभाषा से भी देख सकते हैं, ई बराबर एफ बटे Q. Okay, electrical field density. आगे दोस्तों है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को अन्य सूत्र से भी प्रदर्शित करते हैं, जैसे ई बराबर क्यू बटा four pi epsilon zero epsilon R R square बराबर के क्यू बटे आर स्क्वायर, जहाँ के एक बटे चार four pi epsilon zero epsilon naught एक कांस्टेंट हो जाता है। ओके दोस्तों, एप्सिलॉन नॉट यानी एप्सिलॉन जीरो का मान पूछता है, इसको आप याद रखेंगे। निर्वात की वैद्युतशीलता आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस घाते माइनस बारह फैरड प्रति मीटर स्क्वायर होता है। ओके, फैरड प्रति मीटर होता है। और के का मान नौ गुणे दस घाते नौ न्यूटन वर्ग मीटर प्रति वर्ग कूलाम होता है। ठीक है, याद रखेंगे। आगे है वैद्युत विभव, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल। तो वैद्युत विभव क्या होता है? वैद्युत विभव वह भौतिक राशि है जो दो आवेशित वस्तुओं के बीच आवेश प्रवाह की दिशा निर्धारित करती है। ठीक है, किसी एकांक धन आवेश को वैद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु में लाने में वैद्युत बल के विरुद्ध किया गया कार्य वैद्युत विभव कहलाता है। ठीक है दोस्तों, वैद्युत विभव का बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है V बराबर W बटे Q। Okay, इसका मात्रक की बात करें तो जूल प्रति कूलम होता है या इसे हम वोल्ट भी कहते हैं। तो याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है V बराबर W बटे Q, इसे हम वोल्ट भी कहते हैं या जूल पर कूलाम भी कहते हैं। ओके, वैद्युत धारा सदैव उच्च विभव से निम्न विभव की ओर प्रवाहित होती है। यह एक अदिश राशि है, यानी वैद्युत विभव भी क्या है, अदिश राशि है। आगे है दोस्तों विभवांतर यानी विभव का अंतर। तो किसी परिपथ के दो बिंदुओं के बीच विभवांतर वह वोल्टता का अंतर है जो धारा प्रवाह का कारण बनती है। किसी परिपथ में बिना वोल्ट विभव अंतर के धारा गमन की संकल्पना नहीं की जा सकती। यानी दोस्तों जब तक विभव में अंतर नहीं होगा तब तक कोई भी धारा फ्लो नहीं हो सकती है। ओके, जैसे कि अगर यह एक 20 वोल्ट है, दूसरा भी 20 वोल्ट है, तो कोई भी धारा संभव इसमें नहीं होगी। अगर एक 20 वोल्ट है, दूसरा 10 वोल्ट है, तो इसमें धारा हाई टू लो प्रवाहित होगी। ओके, इसका मात्रक की बात करें तो वोल्ट या जूल प्रति कूलाम होता है। यह एक, यह एक कौन सी राशि है? अदिश राशि है। याद रखेंगे, विभवांतर एक अदिश राशि होती है। आगे दोस्तों वैद्युत वाहक बल यानी इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स क्या होता है? यह परिपथ का वह बल या ऊर्जा होता है जो किसी परिपथ में इलेक्ट्रॉन को गति प्रदान करता है। ईएमएफ बराबर ऊर्जा या किया गया कार्य बटे आवेश। ओके दोस्तों, विद्युत वाहक बल भी क्या है? अदिश राशि है। इसका इकाई जो है वोल्ट या जूल प्रति कूलाम होता है। ज्ञात रहे विद्युत वाहक बल का मान सदैव विभवांतर से अधिक होता है। ठीक है दोस्तों, जो वैद्युत वाहक बल होता है सदैव विभवांतर से अधिक होता है। जैसे विभवांतर का मतलब क्या, आपका 20 वोल्ट, तो 20 वोल्ट से हमेशा ईएमएफ जो है अधिक होता है। ठीक है, यानी जो जनरेटर प्रोड्यूस वोल्टेज करता है और जो टर्मिनल पे हमें देता है, तो हमेशा टर्मिनल से ईएमएफ वोल्टेज ज़्यादा होता है। ओके, याद रखेंगे। आगे है दोस्तों वैद्युत धारा। दोस्तों वैद्युत धारा जो होती है, किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को वैद्युत धारा कहते हैं। कोई भी चालक है या कंडक्टर है, तो इसमें जो आवेश की प्रवाह की दर होती है उसी को हम वैद्युत धारा कहते हैं, या इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को ही विद्युत धारा कहते हैं। ओके दोस्तों, वैद्युत धारा के प्रवाह की दिशा इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की दिशा के विपरीत होती है। विद्युत धारा की चाल तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। दोस्तों वैद्युत धारा को कैपिटल आई से प्रदर्शित करते हैं। वैद्युत धारा का मात्रक एम्पियर या कूलाम प्रति सेकंड होता है। देखिए Q बराबर I इंटू टी होता है। ओके, तो I बराबर क्या हो जाएगा, Q बटा T हो जाएगा। तो Q जो होता है कूलाम होता है, बटा के T time होता है, सेकंड होता है। तो एम्पियर जो विद्युत धारा का मात्रक होता है एम्पियर होता है या कूलाम प्रति सेकंड होता है। विद्युत धारा हमेशा बंद परिपथ में प्रवाहित होती है। जैसे दोस्तों यह एक सर्किट है, यह एक सर्किट है, तो इन दोनों के बीच में जब तक प्रवाहित नहीं होगी जब तक यह सर्किट क्लोज ना हो जाए। ओके, तो इसलिए विद्युत धारा हमेशा बंद परिपथ में प्रवाहित होती है।
विद्युत धारा हमेशा लो रेजिस्टेंस, निम्न प्रतिरोध मार्ग का चुनाव करती है, क्योंकि रेजिस्टेंस का क्या करती है, विरोध करती है। रेजिस्टेंस जो होता है यह विरोध करता है करंट का, इसीलिए विद्युत धारा हमेशा लो रेजिस्टेंस मार्ग का चुनाव करती है। इसी आधार पर यह शॉर्ट सर्किट में अपनी पूर्ण धारा से बहती है। ओके दोस्तों, विद्युत धारा के सदिश योग नियम की पालन नहीं करता है, अतः यह अदिश राशि है। याद रखेंगे, जो वैद्युत धारा है यह अदिश राशि होती है, ठीक है, अदिश राशि होती है। आगे दोस्तों है वैद्युत धारा के प्रकार। दो प्रकार का होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। पहला होता है दिष्ट धारा, डायरेक्ट करंट, दूसरा प्रत्यावर्ती धारा, अल्टरनेटिंग करंट। दोस्तों दिष्ट धारा जो होती है उसके बारे में देखते हैं। तो देखिए दिष्ट धारा, आप ये फिगर देख सकते हैं। दिष्ट धारा वह धारा जिसका मान व दिशा सदैव नियत रहता है। तो इसमें आप देख सकते हैं आई है करंट है या टाइम है, इसका मान सदैव नियत है, ठीक है, तो नियत रहती है। डीसी धारा सेल बैटरी डीसी जनरेटर से प्राप्त होती है। दिष्ट धारा की आवृत्ति शून्य होती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दोस्तों जो दिष्ट धारा होती है, डायरेक्ट करंट होती है, उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वह शून्य होती है। ओके, उपयोग की बात करें तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग में, बैटरी चार्जिंग में इसका प्रयोग किया जाता है। आगे दोस्तों प्रत्यावर्ती धारा यानी अल्टरनेटिंग करंट। तो अल्टरनेटिंग करंट क्या होता है देख सकते हैं, इसके आ, करंट और टाइम में मान चेंज हो रहा है। ओके, इसका मान चेंज हो रहा है, यानी वह धारा जिसका मान व दिशा समय के साथ परिवर्तित होता है प्रत्यावर्ती धारा कहलाता है। अल्टरनेटर से प्राप्त होती है, ठीक है, अल्टरनेटिंग जो होती है अल्टरनेटर से प्राप्त होती है। इसकी उपयोग की बात करें तो घरेलू में उपयोग करते हैं, औद्योगिक क्षेत्र में उपयोग करते हैं, ठीक है। और दोस्तों इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वह 50 हर्ट्ज होती है, है ना, इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है 50 हर्ट्ज होती है। तो आप यहाँ पे ग्राफ के द्वारा देख सकते हैं, यहाँ से समय के सापेक्ष बढ़ती जा रही है, बढ़ रही है, शून्य हो जा रही है, फिर निगेटिव बढ़ रही है, फिर शून्य हो जा रही है, यानी टू पाई तीन सौ साठ डिग्री पे यह अपना एक साइकिल पूरा कर ले रही है, ठीक है दोस्तों। और एसी की जो फ्रीक्वेंसी होती है 50 हर्ट्ज होती है, याद रखेंगे, ठीक। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। इसके जितने भी बचे हुए थ्योरिकल हैं इसको पार्ट टू में हम कवर कर लेंगे। ओके, तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर करिएगा और अपने सारे दोस्तों में फॉरवर्ड जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले इसके पार्ट टू में, तब तक के लिए नमस्कार।